नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो Uttarakhand लोक सेवा आयोग द्वारा जो नई वैकेंसी रिलीज हुई है Executive Officer की और Revenue Inspector की, अधिशासी अधिकारी और राजस्व निरीक्षक की जो आपकी ये वैकेंसी रिलीज हुई है, तो इसका फॉर्म किस तरीके से आप लोगों को फिलअप करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स इसमें लगेंगे, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस है, किस तरीके से प्रक्रिया आगे रहती है, पूरा फाइनल जो आपको फॉर्म फिलअप करने की प्रोसेस हम आपको बताएंगे। और जैसे कि आपने देखा होगा कि आज ही के दिन ये फॉर्म आपके निकले हैं 28 अगस्त को, तो किस तरीके से आपको ये फॉर्म फिलअप करना है उस पर हम बात करेंगे। और टोटल पोस्टों की अगर हम बात करें तो कितनी पोस्ट हैं, 85 पोस्ट है इसमें रहेगी। जो इसमें एज लिमिट, आयु सीमा जो आपकी होनी चाहिए 21 वर्ष से लेके 42 वर्ष तक जो है आपकी एज होनी चाहिए। साथ में जो इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है ग्रेजुएट कैंडिडेट्स, इसमें सभी ग्रेजुएट कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरा हम देखेंगे तो इसमें आपको क्या-क्या जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो चाहिए होंगे। फॉर्म आप लोग जो है अपने मोबाइल से ही भर सकते हैं, कहीं आपको साइबर कैफ़े जाने की ज़रूरत नहीं है, कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप सिर्फ अपने जो मोबाइल रहता है उसी से अपना पूरा फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या-क्या आपको चाहिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालेंगे, फोटो और सिग्नेचर। देखिए फोटो और सिग्नेचर में काफ़ी लोगों को जो है प्रॉब्लम होती है, फोटो ब्लर हो जाती है, तो उसको जो है आप लोगों को रिसाइज करना होगा। एक जो है डेढ़ सौ बाई सौ का जो है इसमें रेशियो रहता है, तो वो आपको बनाना होगा। उसके बाद देखिए इसमें पेमेंट भी आपको करना होगा, जो कि आप लोग अपने गूगल पे या फ़ोन पे जिससे भी आप लोग कर पाएँ तो वो कर सकते हैं। और फाइनल जो है प्रिंट आउट निकाल लेना है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। इसमें सिर्फ आपको जो चाहिए फोटोग्राफ और सिग्नेचर चाहिए और कोई भी डॉक्यूमेंट इसमें अटैच करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको जो है उसमें या तो अपने रोल नंबर या सब्जेक्ट डालना होगा, ठीक है। तो सीधे हम देख लेते हैं पूरी प्रोसेस। तो ये आपने देख लिया। सबसे पहले आपको एक ईमेल आईडी चाहिए और एक आपको रजिस्टर्ड अपना जो मोबाइल नंबर है जो आपके पास रहता है, जब भी इसमें आपका जो है एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें जो है आपको मैसेज मिल पाए, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। फोटो का साइज़ आपको पता है, पहले भी आप लोगों ने फॉर्म फिलअप करे हैं। तो देखिए अगर आप फॉर्म मोबाइल से फिलअप कर रहे हैं तो इसमें आपको एक चीज़ का विशेष करके ध्यान रखना होगा, आपको गूगल क्रोम जो ऐप रहती है उसी में आप लोग जो है फॉर्म फिलअप करें। और जो ये इंटरफेस आपको दिख रहा है इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो आपके राइट हैंड साइड में तीन बिंदु जो दिख रहे होंगे, तीन डॉट जो आपको दिख रहे होंगे, इसमें आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। इसमें जो आपको नीचे स्क्रॉल करना है और जो आपको डेस्कटॉप साइट दिख रहा है इसको आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। डेस्कटॉप साइट को आप क्लिक कर देंगे तो आपको पूरा इंटरफेस जो है कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब काफ़ी लोग नए होंगे तो उनको एक बार मैं जीरो से बता देता हूँ फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो सबसे पहले तो आपको गूगल में चले जाना है, उसमें सर्च करना है आपको UKPCS, ठीक है। तो ये आपको सीधे सर्च कर लेना है और यहाँ पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, जो कि यहाँ पर अगर आप देखें P C S dot U K dot G O V dot in, ठीक है। तो इसी वेबसाइट में आपको क्लिक करना है और वेबसाइटों में क्लिक नहीं करना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो जैसे ये ओपन होगी यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट आपकी खुल चुकी है। और नीचे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, देखिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, या अगर नीचे करें तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। तो जब तक आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो और नोटिफिकेशन भी आ जाएंगे, तो वो पीछे चले जाता है। तो जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे, तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपका नया पेज खुल के आ गया रिक्रूटमेंट का।
ठीक है, तो रिक्रूटमेंट का आपका खोलना है और आपको एडवर्टीजमेंट नंबर देख लेना है, नेम देख लेना है। तो नेम में क्या सर्च करना है आपको, executive officer and tax and revenue inspector. तो अगर आप इसका पूरा नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं, एडवर्टीजमेंट देखना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, हम क्या कर रहे हैं, फॉर्म फिलअप कर रहे हैं। तो क्लिक टू अप्लाई के ऑप्शन में, क्लिक हेयर के ऑप्शन में यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो लाल कलर का यहाँ पे आपको दिखेगा, तो इसको आपको क्लिक कर देना सिंपली। तो नया पोर्टल खुलेगा आपका, ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल। थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि सर्वर जो है बहुत हैवी होगा, क्योंकि काफ़ी लोग फॉर्म फिलअप एक साथ अभी कर रहे होंगे, क्योंकि अभी जो है इसके फॉर्म रिलीज़ हुए हैं। सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं कि फॉर्म भरने की प्रक्रिया किस तरीके से रहेगी। तो आप लोग चैनल में नहीं है, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, लाइक करें और यहाँ पर देखें अप्लाई नाउ एप्लीकेशन जो आपका रहेगा रेवेन्यू इंस्पेक्टर, ये चीज़ देख लें तो। और इसके बाद यहाँ से लास्ट डेट आपकी अट्ठारह है सितंबर और click here to apply now के ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना होगा। सारे इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ लेना है, सारी चीज़ें देख लेनी है, ठीक है। पोस्ट आपने देख ली, लास्ट डेट आपने देख ली, क्वालिफिकेशन आपकी ग्रेजुएट होनी चाहिए, एज लिमिट आपकी मिनिमम इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। अप्लाई नाउ के ऑप्शन में हम सिंपली अप्लाई कर देंगे। अब देखिए बेसिक जानकारी आपको डालनी है, ये सभी लोग डाल सकते हैं। अपना नाम लिखना है, फादर्स नेम लिखना है, अगर आपकी शादी हो गई है तो अपना हस्बैंड नेम लिख सकते हैं। इसके बाद आपका मदर नेम आपको यहाँ पे लिखना होगा, जन्म जो डेट ऑफ बर्थ आपकी रहेगी वो लिखनी है। डेट आपकी कब से काउंट की जाएगी, एक जुलाई दो हज़ार तेईस से, ठीक है। जेंडर आपको लिखना है, जो भी आपका जेंडर है। इसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस, आपकी शादी हो गई है या फिर अनमैरिड है तो वो आप लोग लिख सकते हैं। तो इसके बाद आपको राष्ट्रीयता लिखनी है, तो भारतीय आप सभी होंगे तो ये आपको लिखना है। इसके बाद तिब्बती शरणार्थी जो रहे थे उनके लिए ये रहेगा, नहीं तो आपको छोड़ देना, बस इंडिया करके टिक करके आगे बढ़ जाना, ठीक है। तो ये आप पढ़ लेना। इसके बाद ये, ये तो आवश्यक जो आपकी एलिजिबिलिटी रहेगी तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो इसमें क्या है, निम्नलिखित विकल्पों में से कम से कम एक या फिर आपका सैन्य कल्याण बोर्ड में पंजीकरण होना चाहिए भूतपूर्व सैनिक के लिए, या फिर आपका एक एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो आगे देखेंगे हम, समझ जाएंगे कि किस तरीके से रहेगा। सबसे पहले क्या मांगा गया है कि आप लोग जो हैं आपका जो है Uttarakhand राज्य में किसी भी जिले में सेवा योजन कार्यालय जो कि एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में है, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका देखिए, काफ़ी लोग आप लोग फिर बाद में कमेंट करते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। अगर आपका है तो काफ़ी अच्छी बात है, तो अगर आपका है तो इसमें आपको यस करना है और आपका एक्सपायर नहीं होना चाहिए। काफ़ी लोगों का एक्सपायर होता है तो यहाँ पर आपको पंजीकरण संख्या डालनी है। एम्प्लॉयमेंट ऑफिस कहाँ से आपका जो है निकला है, जैसे कि अगर एम्प्लॉयमेंट ऑफिस की अगर हम बात करें तो काफ़ी इसमें दिख जाएंगे, जैसे कि सपोज हम अल्मोड़ा कर देते हैं और पंजीकरण तिथि किस दिन जो है जारी हुआ था और वैलिडिटी कब तक है, ठीक है, उसमें एक वैलिडिटी भी आपको देखने को मिल रही होगी, तो वो आप देख लीजिए। इसके बाद एम्प्लॉयड हैं, सरकारी अगर कहीं आप कार्यरत हैं तो आप लोग यस करें, अगर आप कार्यरत नहीं हैं तो नो कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट आपकी प्रोसेस रहेगी ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप देखें तो इसमें क्या पूछा जा रहा है कि क्या आपने Uttarakhand राज्य में स्थित किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से हाई स्कूल इंटर की जो है परीक्षा करी हो या फिर इसके समकक्ष जो है उत्तीर्ण किया हो, मतलब इंटरमीडिएट टेंथ और ट्वेल्थ अगर आपने Uttarakhand से करा है, Uttarakhand राज्य के अंदर से करा है तो आप यस करें, वरना आप नो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। इसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है कि क्या आपके पति पत्नी या आपके माता पिता Uttarakhand राज्य से हैं और अर्धसैनिक बल में, मतलब जो आपका आर्म फोर्स रहती हैं अगर उसमें है, कार्यरत हैं और उनका जो स्थायी निवास प्रमाण पत्र है Uttarakhand का ही है, तब आप लोगों को यस करना है, लेकिन उनकी जो ड्यूटी है वो बाहर है, ठीक है। नहीं तो और लोग जो है इसको नो कर सकते हैं, तो अच्छे से एक बार पढ़ लें, उसके बाद ही आप लोग इसको यस नो करें, ठीक है। तो B S F, I T B P में जो कैंडिडेट्स के फादर्स या जो गार्जियंस रहते हैं हस्बैंड या फिर फादर, तो वो लोग यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उनका स्थायी निवास प्रमाण पत्र कहाँ का होना चाहिए, Uttarakhand का ही होना चाहिए। तो ये फोर्थ का जो दूसरा पॉइंट है वो भी कुछ इस तरीके से रहेगा। इसमें पूछा जा रहा है कि क्या आप, आपके पति पत्नी या माता पिता राज्य सरकार, अर्ध सरकारी संस्थान या निर्मित कर्मचारी हैं और नियमित रूप से सेवा कर रहे हैं और जो कि सेवा में Uttarakhand राज्य के बाहर स्थानांतरित नहीं की जा सकती, मतलब जैसे कि Uttarakhand के अंदर ही हैं और उनका जो है गवर्नमेंट या फिर सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में अगर वो कार्यरत हैं सरकारी संस्थान में तो यस करें, वरना आप लोग नो कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। इसके बाद हम तो फोर्थ का जो थर्ड पॉइंट रहेगा, इसमें पूछा जा रहा है कि जीवन आपके जीवन साथी या फिर माता पिता सेंट्रल गवर्नमेंट में एम्प्लॉयड हैं और इनका जो है ट्रांसफ़र बाहर नहीं किया जा सकता, मतलब Uttarakhand राज्य के ही अंदर हैं तो उनका ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता, तो वो लोग यस करें, वरना आप लोग नो कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके बाद है आपके पास जो है स्थायी निवास प्रमाण पत्र है जो कि डोमिसाइल है और आप शिक्षा के उद्देश्य से Uttarakhand के बाहर हैं, तब आप लोग इसको यस करें, वरना आप लोग जो है इसको नो कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके इसके बाद जो है इसमें पूछा जा रहा है कि आपके पास डोमिसाइल है या नहीं। ठीक है, Uttarakhand का जो स्थायी निवास प्रमाण पत्र है वो आपके पास होना चाहिए। अगर आप इसको यस करते हैं तो यहाँ पर आप आगे की प्रक्रिया बढ़ पाएंगे, तभी आपको जो है इसमें आरक्षण मिलेगा। ठीक है, कोई भी आरक्षण आप लेना चाहते हैं तो सभी को जो है इसको यस करना होगा, तो डोमिसाइल आपके पास होना अनिवार्य है, तभी आप लोग आगे बढ़ पाएंगे। ठीक है, तो जिसने पहले फॉर्म भरा है उसको पता होगा। कैटेगरी आप लोग अपनी देख लें अपने हिसाब से। सपोज अगर आप ई डब्ल्यू एस कर रहे हैं, ठीक है, तो ई डब्ल्यू एस कर रहे हैं तो इसमें आपका सारी चीज़ें होनी चाहिए। प्रमाण पत्र संख्या जो इशू है, कब इशू हुआ था, सर्टिफिकेट नंबर क्या है आपका, कब जारी हुआ था, कौन से जगह से, कौन से डिस्ट्रिक्ट से, किसके द्वारा जो है ये चीज़ें जारी हुई थी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि अल्मोड़ा से अगर हुआ था तो कहाँ से हुआ था, तो ये जिला आप लोग लिख सकते हैं। फिजिकल हैंडीकैप है तो यस करें, एक्स आर्मी ऑफिसर हैं तो यस करें, फ्रीडम फाइटर हैं तो यस करें। और नेक्स्ट आपका ये भी कुछ इस तरीके से रहेगा। और ये सारी चीज़ें हो गई। ईमेल आईडी आपको यहाँ पे मेंशन करनी है, उसके बाद कंफर्म ईमेल आईडी, इसके बाद मोबाइल नंबर और कंफर्म मोबाइल नंबर। ठीक है, तो ये बेसिक जानकारी होगी। अपना पता लिख लें, आधार कार्ड में देखकर ही सारी चीज़ों को लिखें, अपना राज्य लिखें, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है आपका, इसके बाद आपकी सिटी कौन सी है, पिन कोड कौन सा है, ये चीज़ों को आपको यहाँ पे लिखना है। अगर आपका वर्तमान पता और जो आपका यहाँ पे स्थायी पता सेम है, एक ही है, तो आप लोगों को इस ऑप्शन को टिक कर देना है। अगर आपका स्थायी पता अलग है तो आपको यहाँ पे ये चीज़ों को दोबारा भरना होगा। इसके बाद आपको अपना पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड देखिए याद होना चाहिए, बाद में आप लोग भूल जाते हैं। पासवर्ड में आपका एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक स्मॉल लेटर होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। ठीक है, स्पेशल कैरेक्टर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जो आपका पासवर्ड रहेगा वो एट डिजिट का, मतलब एट नंबर का होना चाहिए मिनिमम। पासवर्ड डाल दिया, इसके बाद आपको सिक्योरिटी की डाल देनी है और यहाँ पे जाके सबमिट के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। ठीक है, तो आगे की प्रक्रिया हम देखेंगे कि किस तरीके से रहने वाली है। तो जैसे ही आप फाइनल सबमिट करेंगे तो यहाँ पे पूछा जाएगा कि आपने सभी जानकारी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो सही दर्ज करी है। अगर आपने सही दर्ज करी है तो आप लोग यहाँ पे सत्यापन करके इस ऑप्शन में जो है टिक कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपसे कुछ गलती हो गई या फिर अगर आपने कुछ गलत दर्ज कर दिया है तो यहाँ पे जाके आप लोग जो है इसमें बदलाव कर सकते हैं और इसके बाद बदलाव नहीं होगा, मतलब कोई करेक्शन नहीं किया जाएगा। तो अगर आपने सभी चीज़ें सही भर दी हैं तो यहाँ पे टिक करके जो है नीचे सबमिट के ऑप्शन में जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इसको सबमिट कर देना। ठीक है, तो जैसे तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी में मैसेज भी आपका आ गया होगा कि आपका बेसिक जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको click here to log in के ऑप्शन में जो है क्लिक करना है। अब आपको बेसिक जो जानकारी है, आपको जो अभी आपने ईमेल आईडी जो आपने डाली थी वही आपको डालनी है। या तो आप लोग अपनी ईमेल आईडी डालें या फिर अपना मोबाइल नंबर।
दोनों में से एक चीज़ आपको डालनी होगी। पासवर्ड जो आपने अभी बनाया है उसी पासवर्ड को आप यहाँ पे दर्ज करें और इसके बाद आपको जो है ये कैप्चा कोड जो आपको दिख रहा है, जिस तरीके से दिख रहा है उसी तरीके से डालना है। अगर छोटा आर दिया है तो छोटा आर लिखना है, बड़ा टी लिखा है तो बड़ा टी, अगर कैपिटल एफ लिखा है तो कैपिटल एफ, कैपिटल यू, फिर स्मॉल टी, फिर डी, ठीक है। तो ये लिखने के बाद आपको क्या कर देना है, लॉगिन के ऑप्शन में लॉगिन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लॉगिन कर लें। अगर आप भूल चुके हैं अपना पासवर्ड तो यहाँ पे जो है पासवर्ड को जो है फॉरगेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सारी डिटेल्स हम फिलअप करते हैं। तो अब जो है आपको क्वालिफिकेशन अपनी एड ऑन करनी होगी। तो इसमें सबसे पहले आपको टेंथ की, फिर ट्वेल्थ की, फिर उसके बाद ग्रेजुएशन की जो आपकी डिग्री सर्टिफिकेट है, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पे दर्ज करना होगा। और एक चीज़ और देखें, यहाँ पर आपका टाइमर भी चल रहा है, तो इससे पहले पहले आप लोगों को अपना फॉर्म फिलअप कर देना होगा, ठीक है। तो इसमें आप देखें सबसे पहले आपको हाई स्कूल डालना है। हाई स्कूल में जो है आपको यहाँ पे देखें हाई स्कूल, उसके बाद अपनी डिग्री डालनी है हाई स्कूल में टेंथ, उसके बाद अपना बोर्ड डालना है, ठीक है, Uttarakhand के अंदर हम डालेंगे। उसके बाद बोर्ड कौन सा है आपका, अगर Uttarakhand बोर्ड है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Uttarakhand बोर्ड, अगर आपका सीबीएसई बोर्ड है तो सेंटर करके यहाँ पे आपका होगा, तो सीबीएसई वाले जो है सेंट्रल बोर्ड ऑफ एजुकेशन डाल सकते हैं। तो टेंथ में आप कौन से वर्ष में जो है आपने पास आउट करा था तो वहाँ पे आप लोगों को लिख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखें इस तरीके से आप लोग अपना लिख पाएंगे। सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो इसमें सिर्फ आपके हाई स्कूल आएगा। अंक देखिए कित-, किस में आपके जो है मार्क्स रहे थे, अगर परसेंटेज में थे, ग्रेड में थे, सीजीपीए में थी, तो वो चीज़ों को आप लोग अपने रिजल्ट में देख कर ही करें। जैसे कि अगर आपके मार्क्स थे तो आपको मार्क्स कर लेना है, कितने मार्क्स आपके आए थे, जैसे कि पाँच सौ में से अगर आपका था तो पाँच सौ में से कितने मार्क्स थे तो वहाँ पे आपको ये दर्ज कर लेना है। तो यहाँ पर अगर आप लिखें, ठीक है, तो पाँच सौ में से आपको अपने मार्क्स लिखने हैं और इसके बाद आपके कितने मार्क्स जो हैं बने थे, ऑब्टेन कितने हुए थे और कितने मार्क्स आपके आए थे। इसके बाद यहाँ पे टोटल आपको लिखना है, ठीक है। तो टोटल अगर आप लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी जो है परसेंटेज निकल के आ जाएगी। इसके बाद आपको जो है ऐड क्वालिफिकेशन के ऑप्शन में जो है इस चीज़ को ऐड ऑन कर लेना है। तो जैसे ही आप इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखें, ये देखिए यहाँ पर आपके जो है हाई स्कूल की चीज़ जो क्वालिफिकेशन है वो ऐड हो गई है, टेंथ हो गया, Uttarakhand हो गया, सीबीएसई हो गया, दो हज़ार तेरह हो गया और हाई स्कूल सब्जेक्ट आपका हो जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको मतलब गलत हो गया या फिर करेक्शन करना चाहते हैं तो ये पेंसिल के आइकन में क्लिक करके करेक्शन कर सकते हैं या फिर डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, टेंथ हो गया, इसके बाद आपको ट्वेल्थ की ऐड ऑन करनी है, तो ट्वेल्थ के लिए सेम रहेगा, आपको यहाँ पे ट्वेल्थ कर देना है। इसके बाद इंटरमीडिएट आपने कर लिया, इसके बाद बोर्ड आपने कर लेना है Uttarakhand से। इसके बाद यहाँ पे आपका जो है कौन से उससे करा था आपने, सीबीएसई से करा था या फिर अगर आपने Uttarakhand बोर्ड से करा है तो वो चीज़ें लिख लेना, कौन से ईयर में जो है आपने पास आउट करा था तो वो आपको लिख लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन से सब्जेक्ट आपके रहे थे तो वो चीज़ों को आपको यहाँ पे मेंशन कर लेना है। तो इसमें देखिए स्ट्रीम पूछी जा रही है, ये नहीं पूछा जा रहा है कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायो थी, इसमें पूछा जा रहा है एग्रीकल्चर थी, आर्ट्स थी, कॉमर्स थी, आईटी एप्लीकेशन थी या फिर साइंस स्ट्रीम थी, ठीक है। तो अपनी सिर्फ स्ट्रीम आप लोगों को यहाँ पे लिखनी होगी। इसके बाद आपको जो है अपने मार्क्स यहाँ पे डालने होंगे, कितने मार्क्स आपके उत्तीर्ण हुए थे, तो यहाँ पे ऑब्टेन मार्क्स में अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आप लोगों को जो है अपने मार्क्सों को जो है डाल देना होगा। कितने में से मार्क्स थे, अधिकतम आपको देखें तो पाँच सौ में से होता है, ठीक है। तो परसेंटेज आपकी ऑटोमेटिकली जो है निकल के आ जाएगी। ऐड क्वालिफिकेशन के ऑप्शन में आप लोगों को ये चीज़ को ऐड कर लेना है, ठीक है। तो ये देखिए आपका इंटरमीडिएट भी ऐड ऑन हो गया, ठीक है। तो अगर आप कुछ गलती कर बैठे हैं तो इसको आपको सही कर लेना है, ठीक है। तो सही भी आप लोग कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम अब ग्रेजुएशन का ऐड ऑन करेंगे, ग्रेजुएशन आपने कब करी थी, तो ग्रेजुएशन का अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपको आईटीआई अगर आपने करी है वो चीज़ें ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो मेन आपका रहेगा ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है। तो ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, तो ग्रेजुएट को आपको यहाँ पे डाल देना है। अदर अगर आपने आईटीआई पॉलीटेक्निक ये चीज़ें करी तो ये कर सकते हैं, नहीं भी करें तो ज़रूरी नहीं है, ठीक है। इसके बाद आपने कौन से उससे करी है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखें बी कॉम, बी ए, एरोनॉटिक्स, सारे आपको जो है ट्रेड दिख जाएंगे। अगर आपने बी ए करा है, बी एस सी करा है, बी कॉम करा है, कंप्यूटर साइंस से करा है, डिज़ाइनिंग से करा है, इंजीनियरिंग से करा है, ठीक है, फाइन आर्ट्स से करा है, होम्योपैथी एच एम करा है, लॉ से करा है, तो सभी जितने भी आपके रहते हैं ट्वेल्थ में, मतलब ग्रेजुएशन में, तो वो सारे जो है आपको दिख जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद बीटेक अगर आपने करा है तो बीटेक भी आप कर सकते हैं, और यहाँ पे बी एम एल टी आपको दिख जाएगा, बी फार्मा आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जो है वो चीज़ों को आप लोग कर सकते हैं। कौन सी यूनिवर्सिटी से करा है, वहाँ पे ग्रेजुएशन जो है बी ए होगी। तो डेमो के लिए आपको बता देते हैं कि बीए में आपको किस तरीके से अपने सब्जेक्ट चूज़ करने होंगे। तो बीए में आपका देखें तो बोर्ड आप लोगों को यहाँ पे यूनिवर्सिटी देखनी है, तो कौन से बोर्ड से अगर आपने करा है वो आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सारी दिख जाएगी। तो कुमाऊं यूनिवर्सिटी से अगर आपने करा है तो यहाँ पे लिख सकते हैं। कौन से ईयर में जो है आपकी जो मार्कशीट है वो जारी हुई थी वो आपको यहाँ पे लिखना है। अपने रिजल्ट में देखकर ही जो है ये सारी चीज़ें लिखें, वरना बाद में फिर आपको काफ़ी दिक्कत देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं आपकी जो मार्कशीट है वो कब जारी हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग जो है ये चीज़ों को मेंशन करना होगा, ठीक है। यहाँ पे देख लिया आपने। इसके बाद इसके बाद आप अपने विषय ज़रूर डालें, कौन-कौन से विषय आपके रहे थे। और मार्कशीट में देखिए यहाँ पे साफ लिखा है अंतिम वर्ष की मार्कशीट में जारी की तिथि, तो आपके जो रिजल्ट होगा, मार्कशीट होगी, तो उसमें जो है तारीख डली होगी, वही तारीख को आपको डालना होगा। अब इसमें सब्जेक्ट देखिए डालने हैं, तो सब्जेक्ट कैसे डालने हैं वो भी आप लोग देख लीजिए। तो कौन से सब्जेक्ट आपके रहे थे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अलग-अलग विषय जो है आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो अपने अकॉर्डिंग जो आपके सब्जेक्ट रहे थे वही सब्जेक्टों को आपको डालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड विषय आपका जो रहा था वो आप लोगों को लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी, अपने अकॉर्डिंग जो है ये सारे सब्जेक्ट को आप लोग चूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम आपको डेमो के लिए बता रहे हैं, तो ये जो है ये सिर्फ डेमो के लिए आपको जो है बताया जा रहा है। इसके बाद आपका तीन सब्जेक्ट हमने डाल दिए, ठीक है। तो आपके रिजल्ट में जो भी सब्जेक्ट रहे थे वो आप लोग देख लें, और इसमें आपके कितने मार्क्स ऑब्टेन हुए थे, ठीक है। तो अभी हम सिर्फ आपको डेमो के लिए बता रहे हैं। इस तरीके से आपको अपने मार्क्स डालने हैं, टोटल मार्क्स आपको यहाँ पे मेंशन करने हैं और ये ऑटोमेटिकली आपकी परसेंटेज निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। अब देखिए अगर आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करके पोस्ट ग्रेजुएशन भी अगर आपने कर लिया है तो वो चीज़ों को भी आप लोग एड ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद अगर आपने सैनिक सेवा में अगर सेवाएं दी हैं, जो टेरिटोरियल आर्मी होती है उसमें अगर दो वर्ष की सेवा दी है तो यस करें, वरना आप नो कर सकते हैं। अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो वो आप लोग यस करें, अगर बी सर्टिफिकेट है तो बी के लिए यस करें, अगर सी है तो सी के लिए यस कर सकते हैं। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट आपका रहेगा कि आप कौन से पद के लिए प्रेफरेंस देना चाहते हैं। अब जैसे कि आपको पता है ज़्यादा पोस्ट जिसमें रहेगी उसी के लिए आप लोग प्रेफरेंस देंगे। तो पहले जो है आपकी Executive Officer में ज़्यादा पोस्ट आपकी रहेगी, कितनी पोस्ट है आपकी, 63 पोस्ट है, तो आप लोग किसको प्रेफरेंस देंगे, Executive Officer को। सेकंड जो रहेगा आपका Revenue इंस्पेक्टर में कितनी पोस्टें हैं, 22 पोस्टें हैं। तो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जो है पोस्टें हैं, जो प्रेफरेंस है वो आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। तो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग आप जैसा आपको अच्छा लगे वो आप दे पाएंगे।
अब आपको जो है एग्जाम सेंटर चूज़ करना है कि आप कहाँ एग्जाम देना चाहते हैं, तो अपने एग्जाम सेंटर जो है चूज़ कर सकते हैं। जहाँ भी आपका नियरेस्ट जो रहेगा वो आपका जो एग्जाम सेंटर है वो लोग वो चीज़ें जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि कहाँ पे आप एग्जाम देना चाहते हैं। तो कहीं आप दंडित किए गए हैं या फिर अगर आपके पास कोई केस चल रहा है तो वो भी आप लोग यहाँ पे लिखें। UKPSC ने अगर आपको ब्लैक लिस्ट करा है, यूपीएससी ने ब्लैक लिस्ट करा है या फिर अदर कोई कमीशन ने ब्लैक लिस्ट करा है तो यस करें, वरना आप नो कर सकते हैं। इसके बाद अपना आधार कार्ड यहाँ पे डाल दें, आईडी प्रूफ डाल दें, ठीक है। तो ये यहाँ पे करने के बाद, ठीक है, यहाँ पे आप देखें आधार कार्ड, तो फोटो का जो डायमेंशन आपके होने चाहिए यहाँ पे आप देख सकते हैं डेढ़ सौ बाई दो सौ, ठीक है, जो कि पिक्सल होने चाहिए। यहाँ पे सिग्नेचर का जो आपका पिक्सल रेट होगा डेढ़ सौ बाई सौ होना चाहिए, ठीक है, width into height pixel dimension आपके होने चाहिए, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग काफ़ी लोगों की फोटो ब्लर हो जाती है, तो वो भी आप लोगों को देख लेना है कि अच्छे से रिसाइज आपको करना है, साफ फोटो के साथ साथ ही जो है आपको रिसाइज करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चूज फाइल में जाना है, सीधे आपकी गैलरी से जो है ये फाइल ओपन हो जाएगी। अपनी फाइल को जो है सेलेक्ट करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे करके डेमो के लिए अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आपको देखिए इसमें पूछ रहा है सिर्फ जो है आपका डेढ़ सौ बाई दो सौ की फ़ोटो को ही ये लेगा, नहीं तो आपका जो है अनसपोर्टेबल बोल देगा, ठीक है। तो आपको जो है क्लोज करके रिसाइज करके सही फोटो को आपको यहाँ पे डालना होगा। और इसके बाद जो सेकंड वाला यहाँ पे आप देखें तो सिग्नेचर आपको यहाँ पे डालने होंगे, तभी जो है ये फोटो को लेगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं फोटो का डायमेंशन भी आपका रहेगा सेम। इसके बाद आपको ये चीज़ें देखने के बाद कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक कर देंगे, अच्छे से आपको फोटोग्राफ अब इसके बाद पूछा जा रहा है कि आपने जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर डाली है वो अच्छे से आपको दिख रही है, सभी चीज़ें सही है और अच्छे से विजिबल है, तो आप लोग इसको येस करें और यहाँ पे जो है कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक कर दें, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। अब आपको जो है इसमें पेमेंट करना होगा। देखिए पेमेंट फीस कितनी रहने वाली है, जनरल वालों के मैं बात कर रहा हूँ तो one seventy two point thirty पैसा जो है आपको इसमें देना होगा। जनरल की बात कर रहा हूँ, एस सी एस टी में थोड़ा बहुत इसमें कम हो सकता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से रहेगा, ठीक है। तो पेमेंट आपको कैसे करनी है वो हम देख लेते हैं। इसके साथ ही जो है आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन करना है कि आपने सभी चीज़ें सही डाल दी हैं, दोनों टिक कर देने हैं, अच्छे से पढ़ लेना है। उसके बाद प्रोसी, अब जो है पेमेंट के ऑप्शन में जो है पे नाउ के ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही पे नाउ के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा आपको। चौदह मिनट का आपको टाइम मिलेगा, पंद्रह मिनट का, तो टाइमर आपका चल रहा है। इससे पहले आपको जो है फॉर्म के पैसे जो है इसमें जमा कर देने हैं, ठीक है। तो पे नाउ का ऑप्शन रहेगा, पैसे आपने देख लिए कितने आपको देने हैं और जो है आपका क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से अगर आप देना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं, नेट बैंकिंग से देना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं। तो यूपीआई का अगर हम ऑप्शन देखें, गूगल पे से जो आप लोग देते हैं पैसे, तो ये आपको यूपीआई का दिख रहा होगा, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, यूपीआई की फुल फॉर्म जो रहती है। इसके बाद जो आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, अगर आप गूगल पे से करते हैं तो गूगल पे का ये ऑप्शन है, फ़ोन पे का ये ऑप्शन है, पेटीएम का ये ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को देखना है, सपोज आप गूगल पे कर रहे हैं तो गूगल पे के लिए आपको जो गूगल पे की आईडी रहती है ना वो आपको यहाँ पे दर्ज करनी होगी। तो किसी की भी आईडी आप लोग यहाँ पे दर्ज कर सकते हैं गूगल। तो जो भी आप यूपीआई आईडी अपनी डालेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखें तो जो पीछे से लिखा रहता है, तो यहाँ पर अगर आप देखें तो पहले आपका एचडीएफसी का होगा, फिर एसबीआई का है, एक्सिस का है, जो आपका आईसीआईसीआई बैंक का है उसका है। तो जो भी आपके यूपीआई के एट द रेट के पीछे लिखा है तो वही ऑप्शन को आपको टिक करना होगा, ठीक है। तो वो जैसे कि अगर एसबीआई लिखा है तो वो आपको टिक करना होगा, तो यहाँ पे नहीं लिखना है, ठीक है। सिर्फ आपका यहाँ पे आपको इसको क्लिक करेंगे तो ये आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जो भी आपका एक्सिस का है तो एक्सिस लिखा है, एसबीआई का है तो एसबीआई एस बी आई लिख सकते हैं, ठीक है। तो कंटिन्यू के पेमेंट के ऑप्शन में आप लोगों को क्लिक करना है। तो ये आप तो जैसे ही आपको पेमेंट रिक्वेस्ट आएगी तो आपको जो है उसमें पे आउट कर देना है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो नोटिफिकेशन आपके मोबाइल नंबर पे आएगा, जिसमें आपका जो है यूपीआई रहेगी, जो भी आपका फ़ोन पे ये चीज़ें रहेंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्रेटरी जो कि UKPSC हरिद्वार में रिक्वेस्ट आई है मनी फॉर, तो इसको अप्रूवल आपको देना होगा। तो यहाँ पर आपका गूगल पे खुल जाएगा और गूगल पे खुलते ही आपको इसमें से जो है पेमेंट कर देनी होगी, ठीक है। तो पे नाउ का ऑप्शन में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है लोडिंग होगा, इतने रुपये आपको देने हैं सेक्रेटरी करके ये चीज़ें हो जाएंगी। और आपको यूपीआई पिन डालने के बाद जैसे आप डालते हैं वो सारी चीज़ें करने के बाद आपका जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे ही आप लोग अपना जो यूपीआई से पेमेंट कंप्लीट कर देंगे तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके सामने आ जाएगा। तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लें और साथ में उसमें जो है प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे जो है उसको प्रिंट आउट भी कर लेना है, मतलब पीडीएफ के मोड में आप उसको अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं और स्क्रीनशॉट भी ले लें। और साथ में आपको जो है आपके ईमेल आईडी, आपके फ़ोन नंबर में जो है मैसेज भी आ जाएगा कि आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली फिलअप हो चुका है, ठीक है। तो हमने सारी जानकारी आपको बता दी कि किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है। अगर आपका कोई कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक करें, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। आपको जो जानकारी है वो सारी चीज़ें मिल गई होंगी और सिलेबस के रिगार्डिंग जो है एक डेडिकेटेड वीडियो आपको जल्द से जल्द देखने को मिलेगी कि किस तरीके से आपको जो है प्रिपरेशन करनी होगी, क्योंकि इसमें जो है आपका तीन सौ नंबर की परीक्षा रहेगी, जिसमें कि आपका सौ नंबर का जो है आपका हिंदी रहेगा और दो सौ नंबर का जो आपका Uttarakhand से संबंधित और जो जनरल जीके है वो पूछा जाएगा। तो जल्दी ही हम उस पर भी बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।